अब कहीं जाने की ज़रोत नहीं है क्योंकि आप रेली अपने घर पे बना सकते हैं ये सबसे पहले एक ब्रेट की स्लाइज ले अब उसके ऊपर थोड़ा सा पटर अपलाई करें अब इसके ऊपर ग्रीन चटनी को स्प्रेट करें अब इसके ऊपर बॉल के हुए अलू के स्लाइजिस रखें और इसके ऊपर चाट मसाला स्प्रेट करें अब इसके बाद है कुकंबर की slice रखें उसके बाद वापस चाट मसाला का layer डालें अब अब आप नमक और काले मिर्च अब आप ब्रेट का दूसरा slice लें उसके ऊपर बटर को spread कर दें और उसके बाद उसके ऊपर आप ग्रीन चैटनी भी spread कर दें और इस तरह से almost आपकी Bombay Wet Sandwich ready होने ही वाली है just इसको करीबन 6 parts में काट ले तो यहां पे हमने एक secret ingredient यूज किया हुआ है that is chaat masala जो के आपको एक authentic taste देगा इसको बहुत सारे चीज के साथ आप इसको गार्निश करें और शाम को अपने फ्रेंड्स को गफ़े बुलाएं और उनके साथ प्चाही और कॉपी के साथ असको जरूर सब करें I am damn sure they are going to love this recipe a lot